दिल्ली विश्वविद्यालय के नामी गार्गी कॉलेज की छात्राओं से छेड़छाड़ के मामले में दिल्ली पुलिस ने एफ I R दर्ज कर ली है। छात्राओं का आरोप है उनके वार्षिक फेस्टिवल के दौरान दर्जनों बाहरी लड़कों ने कॉलेज में घुसकर तोड़फोड़ की, उनके साथ छेड़छाड़ की। ये मामला संसद में भी उठा है। राष्ट्रीय महिला आयोग और दिल्ली महिला आयोग ने भी संज्ञान ले लिया है और अब पुलिस ने एफ I R भी दर्ज कर ली है।
गेट क्रैश करके वो लोग हमारे कॉलेज के अंदर घुस गए एंड जहाँ हमारा फेस्ट हो रहा था उस एरिया में उन्होंने एंटर करा एंड they started misbehaving.
लोगों को पूरी तरह से सिक्योरिटी मिलनी चाहिए। अगर हमारी अथॉरिटी हमारा साथ नहीं देगी तो ये बच्चे क्या, ये कॉलेज क्या।
देश के नामचीन कॉलेज में शुमार गार्गी कॉलेज की छात्राएं हैं ये। एक के बाद एक आप बीती सुना रही हैं, क्योंकि सबसे बेहतरीन कॉलेज में छात्राओं के साथ हुई है छेड़छाड़।
छह फरवरी को गार्गी कॉलेज में फेस्ट के दौरान छात्राओं के साथ छेड़खानी की घटना सामने आई है। इस वक्त हम गार्गी कॉलेज पर मौजूद हैं, जहां पर उसी दिन से लगातार प्रदर्शन जो है वो जारी है। इस वक्त भी आप देख सकते हैं गार्गी कॉलेज के अंदर छात्राएं जो हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रही हैं।
गार्गी कॉलेज में वार्षिक फेस्ट रेवरी चल रहा था। इस दौरान छात्राएं जोश में थीं, हर तरफ फेस्टिवल का खुमार था। पर आरोप है कि कुछ लड़के दीवार फांदकर इस फेस्ट में घुस गए और छात्राओं के साथ अभद्रता करने लगे, छेड़छाड़ करने लगे। छात्राओं ने घटना छह फरवरी की बताई। छात्राओं के मुताबिक छेड़छाड़ करने वाले लोग शराब पीकर पहुंचे थे और उन्होंने लड़कियों के साथ छेड़खानी और बदतमीजी की।
क्या था छह फरवरी को फेस्ट चल रहा था, पासिस की व्यवस्था थी, कैसे कोई बाहर से आया?
छह तारीख को ऐसा था कि मतलब स्टार नाइट थी हमारे कॉलेज में और हमारे कॉलेज की ही लड़कियों को, सब लड़कियों को पासेस दिए गए थे। उस पास के थ्रू कोई भी एक नॉन डी यू या डी यू लड़का आ सकता था।
अंदर पुलिस की कोई व्यवस्था थी? कोई नहीं था आपकी हेल्प के लिए?
नहीं, उस दिन थी व्यवस्था तो बहुत ज़्यादा थी। आ, ये भी हुआ था कि मतलब आ, शाम के टाइम थोड़ी चेकिंग बंद हो गई थी और क्राउड ज़्यादा ज़्यादा हो रहा था, इसलिए मतलब धक्का मुक्की करके लोग अंदर जा रहे थे उस दिन।
Hundred और maybe more than hundred middle age man, उन्होंने हमारा कॉलेज का गेट क्रैश करा एंड उन्होंने आ, वो लोग डायरेक्ट गेट क्रैश करके वो लोग हमारे कॉलेज के अंदर घुस गए एंड जहाँ हमारा फेस्ट हो रहा था उस एरिया में उन्होंने एंटर करा and they started misbehaving with girls.
Delhi police और महिला आयोग ने पूरे मामले का स्वतः संज्ञान लिया है। राष्ट्रीय और दिल्ली महिला आयोग की टीम मौके पर पहुंची और छात्राओं से बात की।
छह तारीख को जो घटना घटी है वो अब जाके रिपोर्ट हो रही है। मुझे लगता है कि ये शर्म की बात है और कॉलेज और पुलिस इसके लिए पूरी तरीके से जिम्मेदार है, क्योंकि उन दोनों को पता था कि छह तारीख को क्या हुआ है, तो वो क्यों नहीं एफ I R दर्ज कराते? क्या उनकी किस बात पे वो चुप बैठे हैं? इसीलिए दिल्ली महिला आयोग उनको नोटिस इशू कर रहा है कि देरी क्यों और अब कब अरेस्ट करोगे, सबसे बड़ी बात वो है।
पूरा मामला उस वक्त और बढ़ गया जब राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने राज्यसभा में और कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने लोकसभा में यह मुद्दा उठाया।
दिल्ली में बच्चियों के साथ इस तरह की घटना हो रही है और दिल्ली पुलिस वहां मूक दर्शक बन के खड़ी रही। कॉलेज का प्रशासन और प्रिंसिपल कह रही है हमारे पास कोई कंप्लेंट नहीं आई। बच्चियां कह रही हैं इंटरनल कंप्लेंट कमेटी भंग है। ये हो क्या रहा है अमित शाह जी के राज में? गृह मंत्री हैं वो देश के, उनको संज्ञान नहीं लेना चाहिए इस घटना का।
जिक्र कर रहे हैं जो संज्ञान में आए हैं वो छात्र नहीं थे, कहीं बाहर के लोग वहाँ घुसे थे, वो भी ठीक नहीं है। इसलिए उस कॉलेज के प्रशासन को पूछा गया कि इसमें ध्यान दें।
गार्गी कॉलेज की छात्राओं ने आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग की है, लेकिन इस घटना ने गार्गी कॉलेज में छात्राओं की सुरक्षा पर सवाल खड़े कर दिए हैं।
कॉलेज में लड़कियां पढ़ने आ रही हैं, लेकिन उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी जाहिर तौर पर कॉलेज प्रशासन की है। और जब फेस्ट हो रहा था तो बाहर से लड़के आए, छेड़खानी की घटना हुई। इतना खौफनाक मंजर था कि लड़कियां इतनी ज़्यादा घबरा गई कि आज वो यहां पर प्रदर्शन करती नजर आ रही हैं। कैमरामैन रफीक के साथ दिव्या अग्रवाल, दिल्ली News twenty four.